तो फाइनली दोस्तों आप सभी को जिस वीडियो का बेसब्री से इंतजार था, जिस वीडियो के लिए आपके बहुत से कमेंट भी आ रहे थे, जी हाँ दोस्तों फाइनली वीडियो आ चुकी है। इस जी हाँ दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले कक्षा 12वीं के विषय पशुपालन का जो 13 अक्टूबर का आपका जो कल का जो पेपर होने वाला है, तो उससे रिलेटेड हम क्वेश्चन यहाँ पर आपको बताने वाले, इसलिए वीडियो को ध्यान से लास्ट तक जरूर देखेगा। इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा 12वीं के विषय पशुपालन का आपका जो तेरह अक्टूबर का जो पेपर होने वाला है, उसमें आपको कौन कौन से क्वेश्चन पढ़कर जाना है, आपको कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, उसकी कंप्लीट तैयारी मैं आपको यहाँ पर करवाने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को ध्यान से और लास्ट तक जरूर देखेगा। और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना है और अपने दोस्तों के साथ, जी हाँ दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों का शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे वो भी इस वीडियो को देख सके और अपने पेपर की तैयारी अच्छे से कर सके। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, ये वीडियो आपके दोस्तों तक पहुँच जानी चाहिए। अपने दोस्तों के साथ चाहिए आप व्हाट्सअप ग्रुप पर शेयर कीजिए, अपने व्हाट्सअप स्टेटस पर शेयर कीजिए, चाहे आप अपने Instagram स्टोरी लगाइए या किसी भी जगह से आप इसे शेयर कीजिए, लेकिन अपने agriculture वाले दोस्तों की इस वीडियो को जरूर पहुंचा देगा। और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत लगती है, आपको एक लाइक करना है, कुछ ज़्यादा नहीं करना, बस वहाँ लाइक वाले बटन पर आपको क्लिक करना है। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो आइए मैं आपको वो क्वेश्चन बताता हूँ जो कि आपको कल के पेपर के लिए पढ़कर जाना है। तो यहाँ पर थोड़ा स्पीड से बोलना पड़ेगा क्योंकि वहाँ पर आपको पेपर फिर यहाँ पर जो वीडियो की लेंथ है वो बड़ी हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं आपको जल्दी जल्दी पढ़कर बताता हूँ। तो यहाँ पर हम सबसे पहले आपका जो फर्स्ट चैप्टर है, जी हाँ दोस्तों आपका जो फर्स्ट चैप्टर है आहार एवं पोषण फर्स्ट, तो इसमें आपको कौन कौन से क्वेश्चन पढ़ना है वो मैं बताता हूँ, फिर आपको सेकंड चैप्टर का बताऊंगा। इस प्रकार आपका जो टोटल सिलेबस है, जैसा कि आप सभी ने बताया था कि आपका जो सिलेबस है वो 1 से 10 चैप्टर, अगर इसके अलावा अगर आपको कुछ स्कूल में अलग सिलेबस बताया गया है तो यहाँ पर कमेंट कर सकते हो। नेक्स्ट चलो हम क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको 2 नंबर के लिए तैयार करके जाना है, संतुलित आहार की परिभाषा लिखिए। 2 नंबर में आपको ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। जी हाँ दोस्तों संतुलित आहार, तो आपका जो फर्स्ट चैप्टर है वो आहार से संबंधित है। तो आपको संतुलित आहार किसे कहते हैं, तो ऐसा आहार जिससे पशु की सभी आवश्यकताएं जैसे जीवन, तो यहाँ पर थोड़ा सा इसका आंसर जो कट गया, तो मैं इसका जो आंसर है दोस्तों, मैं इसका जो आंसर है वो आपको यहाँ पर कमेंट कर दूंगा, नहीं तो यहाँ पर थोड़ा सा अगर आपको दिख रहा तो यहाँ पर इसका जो आंसर थोड़ा कट गया है। इसका मैं PDF आपको इसकी जो फोटो है, इसका जो फोटो मैं आपको टेलीग्राम पर दे दूंगा, इसको टेलीग्राम बाद में आप देख लीजिएगा। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है खली से प्राप्त होने वाले आवश्यक तत्वों के 4 नाम दीजिए। 2 नंबर में क्वेश्चन पूछा सकता है। तो यहाँ पर खली से प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा तथा खनिज लवण। नेक्स्ट क्वेश्चन है वसा में घुलनशील किन्हीं 4 विटामिन के नाम लिखिए। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 2 नंबर में क्वेश्चन आता ही आता है कि वसा में घुलनशील किन्हीं 4 विटामिन के नाम लिखिए। तो आपको याद कर लेना है vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के। यहाँ पर अधिकतर बच्चे vitamin A, vitamin B, vitamin C और विटामिन डी लिखे जाते हैं, ऐसा नहीं होता दोस्तों। वसा में केवल 4 विटामिन, मतलब जो विटामिन है वो कौन कौन से vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आदर्श राशन की परिभाषा। ये भी बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2 नंबर में ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि आदर्श राशन की परिभाषा लिखिए। तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा आहार अथवा दाने का वह सम्मिश्रण जो पशु की समस्त आवश्यकता को ध्यान में रखकर उसके शरीर भार के अनुसार उचित मात्रा में प्रतिदिन दिया जाता है, आदर्श राशन कहलाता है। बहुत सरल क्वेश्चन, एक बार पढ़ोगे याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 1 नंबर के लिए तैयार करके आना है, पशु आहार में किन्हीं आवश्यक किन्हीं 4 खनिजों के नाम लिखिए, नमक, हड्डी का चूरा, लोहा तथा आयोडीन। तो आप इसे नोट कर लीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पहले यहाँ पर जो यहाँ पर इसका जो क्वेश्चन आपको कुछ इस प्रकार पूछा जाएगा। जी हाँ दोस्तों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब यहाँ पर देख सकते हो ये क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा, पाचन गुणांक की परिभाषा लिखिए और इसका सूत्र लिखिए। तो यहाँ पर पाचन गुणांक की पर मैं परिभाषा बताता हूँ। किसी भी खाद्यान्न में प्रत्येक पोषक तत्व की वो प्रतिशत मात्रा जो पच जाती है उस पोषक तत्व को पाचन गुणांक कहलाती है। तो इसका आप सूत्र देखिए, यहाँ पर पाचन गुणांक का सूत्र क्या हो जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो यहाँ पर पाचन गुणांक की परिभाषा के साथ अपन को पाचन गुणांक का जो सूत्र वो भी याद करना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसे नोट जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आप तैयार कर सकते हो, आहार में उपस्थित अकार्बनिक पदार्थों के नाम लिखिए, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जो कि आपको तीन से चार नंबर में देखने को मिल सकता है। तो आइए यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा चलेगा, दो मिनट रुकिएगा, तब तक चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया तो। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पशु आहार में प्रोटीन के तीन कार्य लिखे, तीन नंबर में ये क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिल सकता है, तो इसे जरूर याद कर लीजिएगा कि पशु आहार में प्रोटीन के तीन कार्य, तो यहाँ पर लिखे हुए आप इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है डेयरी में आपको दो नंबर सॉरी चार नंबर का जो क्वेश्चन वो मैं बताता हूँ। फिर क्या है, डेयरी पशुओं के आहार देने के चार सिद्धांत लिखिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन है पशु आहार में मोटे चार मोटे चारे का महत्व लिखिए, तीन नंबर में ये क्वेश्चन आ सकता है, या चार नंबर में पशु आहार में मोटे चार चारे का महत्व लिखना। तो आप इसे नोट कर सकते हो, जल्दी जल्दी नोट कर लीजिए, अगर पढ़कर बताऊंगा तो टाइम लग जाएगा। आप इसे नोट कर लीजिए। फिर यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपको पाँच नंबर में देखने को मिल सकता है, पाँच नंबर का क्वेश्चन आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, पाँच नंबर का क्वेश्चन है ये आपको, ये क्वेश्चन आपको इस प्रकार भी पूछा सकता है। आदर्श राशन क्या, दो नंबर में मैंने आपको पूछा था, इसके प्रमुख चार गुण लिखिए। पशु आदर्श राशन के दो प्रमुख गुणों का वर्णन कीजिए। आदर्श राशन की प्रमुख विशेषताएं लिखिए। ये क्वेश्चन आपको कुछ इस प्रकार पूछा जाएगा, आदर्श राशन की प्रमुख विशेषताएं लिखिए। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। यहाँ पर यहाँ पर आदर्श विशेषताएं लिखी हुई है, जैसे कि पाचनशीलता, भारी तथा पर्याप्त परिमाण, संतुलित भोजन, विभिन्नता, तो यहाँ पर आप देख सकते हो। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दो नंबर का क्वेश्चन, पशु आहार में वसा के तीन कार्य लिखे, तीन नंबर में भी पूछा जा सकता है, नहीं तो दो में भी पूछा जा सकता है। तो आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एक बार पढ़ोगे अच्छे से याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पशु आहार में कैल्शियम के कोई तीन कार्य लिखे, तीन नंबर का क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो तीन नंबर में भी आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा, वर्धक राशन वर्धक राशन क्या है। जी हाँ दोस्तों, इसके दो कार्य भी लिखे, तो यहाँ पर लिखे हुए आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि लास्ट क्वेश्चन है आपका दीर्घ उत्तरी का एक लास्ट क्वेश्चन है, डेयरी पशुओं के आहार देने के कोई बारह सिद्धांत लिखिए। इससे बहुत सारे बहुत से कवर आपके जो क्वेश्चन है वो कवर हो जाएंगे, तो इन्हें पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं जो आपका जो नेक्स्ट मतलब आपका जो नेक्स्ट अध्याय है आहार एवं पोषण टू, तो इसमें आपको कौन कौन से क्वेश्चन पढ़ने हुए मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपको पढ़ के जाना है दो नंबर के लिए, साइलेज किसे कहते हैं। तो यहाँ पर साइलेज बनने वाली चार फसलों के नाम लिखिए। साइलेज किसे कहते हैं दो नंबर में पूछा जाएगा, और साइलेज बनने वाली चार फसलों के नाम लिखिए, ये भी दो नंबर में, ये दो क्वेश्चन अलग हो जाते हैं, और एक साथ पूछा गया तो तीन नंबर और अलग पूछा गया तो दो दो नंबर में पूछा जाएगा। तो इसे अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, इसमें आपको टोटल तीन या से दो नंबर कवर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, साइलेज के तीन गुण लिखिए, तीन नंबर का या दो नंबर का ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, पढ़ लीजिएगा। भारत में साइलेज के कम चलन के तीन कारण लिखिए, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सॉइलिंग किसे कहते हैं, इसके कोई तीन लाभ लिखे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, हरे चारे की फसल उगाकर खेत से ताज़ा चारा काटकर पशुओं को खिलाना सॉइलिंग कहलाता है। तो यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, महत्व या लाभ भी यहाँ पर लिखे हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइलेज के कोई तीन लाभ लिखिए। तो यहाँ पर साइलेज के तीन लाभ यहाँ पर दिए गए, आप यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर मैं आपको क्वेश्चन बताते जा रहा हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। जल्दी जल्दी इन क्वेश्चनों को स्क्रीनशॉट लेते जाइए। यहाँ पर क्वेश्चन बहुत सारे क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। फिर यहाँ पर साइलेज बनाने की गर्त विधि के तीन गुण लिखिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उत्तम है कि कोई छह विशेषताएं लिखिए, ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी याद कर लीजिए। और फिर आपका जो नेक्स्ट अध्याय है पशु चिकित्सा संबंधी औषधि एवं उपकरण, तो इसमें कौन कौन से क्वेश्चन पढ़ना है आपको यहाँ पर दो नंबर के लिए पढ़ के जाना है। पशु चिकित्सा में उपयोगी जीवाणु जीवाणुनाशक दवाओं के नाम लिखे, तो यहाँ पर लिखा हुआ है, आप जल्दी जल्दी इन क्वेश्चनों का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो तो यहाँ पर आपको सबसे पहला क्वेश्चन तैयार करके जाना है कि जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों चार नंबर का ये क्वेश्चन है। ये पेपर आपको 100 परसेंट देल के पेपर में देखने को मिलेगा, इसलिए मैंने आपको यहाँ पर पहले ही ये क्वेश्चन दे के रखा है। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, बीमार पशुओं के कोई चार लक्षण लिखिए। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसको तैयार करना है तो बहुत ही अच्छे से तैयार कीजिएगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर आप देख सकते हो एक तीन चार पाँच ग्यारह तेरह पंद्रह अठारह उन्नीस और बीस में भी आया था और बाईस में भी आया था और इक्कीस में भी, और अब ये तेईस में भी आएगा और आपके त्रैमासिक में भी ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा। तो इसकी तैयारी अच्छे से कर लीजिएगा। पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, इसका उत्तर क्या है, बीमार पशुओं के लक्षण कौन कौन से होते हैं। बीमार पशु जुगाली करना बंद कर देता है, यहाँ पर आप समझ सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसकी नाड़ी गति और श्वसन दर सामान्य नहीं रहती है। तीसरा, उसका तापक्रम सामान्य से बढ़ या घट जाता है। नेक्स्ट है, रोगी पशु सुस्त पड़ जाता है एवं कान लटक जाते हैं। नेक्स्ट आपको कारण याद करना है, पशु के मूल मूत्र से दुर्गंध आने लगती है। तो ये अगर आप एक बार पढ़ोगे तो यहाँ पर आसानी से आप इसे याद कर सकते हो। बीमार पशुओं के आपको लक्षण बताना है। तो यहाँ पर बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये तैयार जरूर कीजिएगा दोस्तों। ये चार नंबर में आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिया गया है प्रश्न क्रमांक उन्नीस, मतलब आपको ये सॉरी यहाँ तो प्रॉपर टिप्पणी लिखनी है, योनि विच्छेदन, ट्रोकर एवं कोनेला, कैथेट, स्पुचुला का एक एक उपयोग लिखिए। इन आपको इन जो दिया गया है उसके आपको एक एक उपयोग लिखना है, कोई चार। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है, इसका आंसर मिल जाएगा जो उसे प्रोब घाव की गहराई पता करने में तथा उनमें दवा भरने के काम आता है। तो यहाँ पर आपको आंसर ऐसे ही पूछा जाता है। दो नंबर का क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा यहाँ पर आपको कि प्रोब के दो उपाय उपाय लिखिए, मतलब उपयोग लिखिए, यो योनि विच्छेदन स्पेकुलम के दो उपाय लिखिए, नेक्स्ट ट्रोकर एवं केनेला केनुला के दो उपाय लिखिए। तो यहाँ पर इस प्रकार अगर ये क्वेश्चन डायरेक्ट चार नंबर में भी आए तब भी लिख सकते हो और दो नंबर में आए तब भी लिख सकते हो। इस प्रकार आपके दो और चार नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर कवर हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आपको मैंने जैसे कि वहाँ पर बीमार पशुओं का पूछा था, उसी प्रकार आपको स्वस्थ पशुओं के भी लक्षण याद करना है। तो बस उसका उल्टा लिख देना चाहिए।
अगर आप उसके बीमार होने के लक्षण अगर आप पता कर लोगे तो आप स्वस्थ होने के लक्षण तो आराम से लिख सकते हो। अब यहाँ पर जो बीमार पशु होता है वो जुगाली नहीं करता। अब यहाँ पर आप स्वस्थ पशु क्या करेगा, जुगाली करता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, अगर स्वस्थ बीमार पशु का लक्षण क्या था, पशु का तापक्रम शोषण दर सामान्य नहीं रहता है, लेकिन स्वस्थ का क्या होगा, सामान्य रहेगा। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, इसीलिए मैंने वो क्वेश्चन पहले बताया था और ये क्वेश्चन अब बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आप मैं ध्यान दीजिए कि आप अगर आप बीमार होने बीमार पशुओं के लक्षण याद करते हो तो स्वस्थ का आराम से लिख सकते हो, अगर स्वस्थ का याद करोगे तो बीमार के भी लिख सकते हो। तो आपको ये डिपेंड करता है कि आप स्वस्थ वाले पशुओं के लक्षण याद करोगे या बीमार लक्षण। लेकिन आप एक क्वेश्चन से आप दो, आपके एक तीर से दो निशाने लग रहे हैं, सीधी सी बात। जी हाँ दोस्तों, एक तीर से दो निशाने, इसलिए एक, एक, एक आधा तीर चैनल का सब्सक्राइब बटन पर भी मारिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर आपको जो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पशु प्लेग। जी हाँ दोस्तों, पशु प्लेग बीमारी के कोई चार प्रमुख लक्षण लिखिए। तो यहाँ पर पशु प्लेग मतलब पहले तो पशु प्लेग होता क्या उसका यहाँ पर समझिए। तो यहाँ पर इस रोग का रोग कारक है अल्ट्रा विजिबल वायरस। तो ये पशु प्लेग रोग किस कारण होता है, अल्ट्रा विजिबल वायरस के कारण। जी हाँ दोस्तों, अल्ट्रा विजिबल वायरस के कारण। और इस वायरस को पैरामिक्सोवायराइड कुल में रखा गया तथा इसे मार्बेल वायरस भी कहते हैं। सी अब अगर एक नंबर, अच्छा एक नंबर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पशु प्लेग रोग मतलब कौन सा वायरस, किस वायरस के कारण होता है, तो अल्ट्रा विजिबल वायरस। और इसके लक्षण क्या है, पशु को बुखार आता है तथा तापक्रम 104 से 105 फ़ारेनहाइट तक हो जाता है और 3-4 दिन तक लगातार बना रहता है। नेक्स्ट, पशु के मुंह के म्यूकस झिल्ली पर भूरे दाने बन जाते हैं, जीभ के नीचे गोल छाले बन जाते हैं। नेक्स्ट, पशु में पहले कब्ज होती है, फिर पतले पिचकारी वाले दस्त निकलते हैं जो बुदबुदार तथा झागदार होते हैं, याद कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नूथने और थूथन की खाल सूखकर फटने लगती है। जी हाँ दोस्तों, और इसका उपचार भी यहाँ पर बताया गया है, तो आप इसे याद कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्कोर कार्ड की परिभाषा लिखिए। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, स्कोर कार्ड की परिभाषा लिखना है। तो स्कोर कार्ड पशु को चयन करने के लिए एक वैज्ञानिक विधि है। क्या है स्कोर कार्ड? एक पशु को मतलब चयन करने की एक वैज्ञानिक विधि है जिसमें पशु की शारीरिक बनावट का संक्षिप्त विवरण होता है और उनके अंग प्रत्यंगों का उपेक्षित महत्व अंकों द्वारा किया जाता है तथा कुल मिलाकर सौ अंक होते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्कोर कार्ड में कितने अंक होते हैं। यहाँ पर आपको एक नंबर में क्वेश्चन पूछा जाएगा। स्कोर कार्ड में यहाँ पर परिभाषा तो ठीक है, दो नंबर में पूछा जाएगा, लेकिन एक नंबर में क्वेश्चन पूछा जाएगा ऑब्जेक्टिव में कि स्कोर कार्ड में कितने अंक होते हैं, तो यहाँ पर सौ अंक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो दिख रहा है, आप पढ़ सकते हो। पाँच, पशु की जांच के कोई छह महत्वपूर्ण महत्व लिखे, मतलब लाभ लिखना, तो यहाँ पर पशुओं की जांच करने के आपको लाभ बताना, तो यहाँ पर देख सकते हो आप, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फिर यहाँ पर मैंने आपको आपको स्कोर कार्ड की परिभाषा बताई थी, तो यहाँ पर हो सकता है अगर आपको ये क्वेश्चन थोड़े ज़्यादा अंक में पूछा जाए तो पूछा जाएगा कि स्कोर कार्ड की कोई तीन उपयोगिता लिखे, मतलब कार्य बोलो या उपयोगिता लिखे। तो यहाँ पर इस विधि में पशु की शारीरिक, वही अगर आप परिभाषा याद कर लोगे तो इसकी जो कार्य हो तो आप आराम से लिख सकते हो, बस थोड़ा सा आप बोल सकते हैं थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करना पड़ेगा, ठीक है, वही है, ठीक है, आप याद कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, तैयार करके जाना ही जाना है। पाँच नंबर अगर आपको लाना है, पाँच नंबर चाहिए तो क्वेश्चन तैयार कीजिए। जी हाँ दोस्तों, पाँच नंबर चाहिए तो ये क्वेश्चन तैयार कीजिए ही कीजिए। क्या है क्वेश्चन का नाम? उत्तम दुधारू गाय भैंस के प्रमुख लक्षण लिखिए। उत्तम गाय के कोई बारह लक्षण लिखिए। तो आपको ये क्वेश्चन अधिकतर ऐसे ही पूछा जाएगा, उत्तम दुधारू गाय के गाय के पूछेगा या भैंस के पूछेगा, आपको लक्षण बताना है तो बताना है। अब यहाँ पर एक तीर से यहाँ पर भी दो निशान हो रहे, गाय के भी याद हो जाएंगे और भैंस के भी याद हो जाएंगे। कैसे? उत्तम दुधारू मतलब अधिक दूध देने वाली। तो यहाँ पर इसका आंसर लिख सकते हो, जैसे गाय मतलब गाय हो गया, भैंस हो गया, क्या होगा, सामने से देखने पर त्रिभुजाकार दिखाई देनी चाहिए, अर्थात पिछला हिस्सा भारी होना चाहिए, ठीक। चमड़ी पतली मुलायम तथा चमकदार होनी चाहिए, आंखें चमकीली तथा पेट ढोलक की तरफ फैला होना चाहिए। उत्तम दुधारू के लिए लक्षण होना चाहिए। अगर आप यहाँ पर पढ़ोगे तो पशु का अयन बड़ा होना चाहिए, विस्तृत गांठ रहित एवं फैला होना चाहिए। तो यहाँ पर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी, अगर यहाँ पर नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तम पशु के चयनकर्ता, यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, जो निर्णायक होता है मतलब जो उत्तम पशु के चयनकर्ता होते हैं उनके छह आवश्यक गुण लिखिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यहाँ पर इसका आंसर भी आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपको तीन नंबर दिला सकता है। जी हाँ दोस्तों, अगर तीन नंबर चाहिए तो ये क्वेश्चन तैयार कीजिए। कौन सा? गर्भवती गाय के प्रमुख लक्षण लिखिए। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, गर्भवती गाय के प्रमुख लक्षण लिखिए। तो यहाँ पर इसका जो लक्षण है कि पहला, निर्धारित अंतराल के बाद आने वाला ऋतुकाल बंद हो जाता है। दूसरा, शरीर पर वसा का जमाव तथा मोटापा बढ़ने लगता है। तीसरा, उदर बाहर की ओर बढ़ने लगता है। तो यहाँ पर सभी यहाँ पर दी गई है छः छः लक्षण है, आप इसमें से चार पाँच याद करोगे तो भी अच्छा काम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो नंबर का क्वेश्चन तैयार करना है, मछलियों के प्रमुख नस्लों के नाम लिखिए। तो मछलियों के प्रमुख नस्लें मतलब जो उपयोगी नस्लें कौन कौन सी है? कतला, रोहू, कालबासु, मृगाल, रेवा, मांगुर, कॉमन कार्प आदि। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो यहाँ पर नोट कर लीजिए, नहीं तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको पहले मछली के सॉरी मछली के जो लक्ष्य, मछली बोल रहा था, मछली यहाँ पर कतला नाम से मछली होगा, लेकिन कोई बात नहीं, ठीक है। मछली जैसे कि मैंने ऊपर आपको एक नस्ल बताई थी, उसमें आपको मैंने कतला बोली थी, तो यहाँ पर आपको कतला मछली की प्रमुख विशेषताएं लिखनी है। तो कतला मछली किस प्रकार, इसकी विशेषताएं क्या है? इनका थूथन चौड़ा, मुँह बड़ा तथा निचले ओष्ठ काफ़ी उभरे होते हैं। यह तीव्र गति से वृद्धि करती है। यहाँ पर मैं इसकी फोटो दे दूंगा, आप यहाँ पर कई स्क्रीन पर देख सकते हो। इनका शरीर बड़े बड़े शुल्कों से ढका रहता है और इनकी लंबाई 180 सेंटीमीटर तक होती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, इसे नोट कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो नंबर के लिए तैयार करके जाना है, बकरियों के चार विदेशी नस्लों के नाम लिखिए, दो नंबर में आएगा। तो यहाँ पर बकरी की विदेशी नस्लें कौन कौन सी है? अंगोरा, सानेन, एल्पाइन तथा नूबियन। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं तो नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है दो नंबर के लिए, जमुना परी और बर्बरी बकरी में कोई दो अंतर लिखे। दो नंबर या तीन नंबर में कुछ क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो जमुना पारी मतलब बकरी का सिर चौड़ा एवं उभरा होता, इनके बकरे दाढ़ी वाले होते तथा पिछली टांगों पर घने बाल होते हैं, ये चरना पसंद करती है। और जबकि बर्बरी बकरी के कान छोटे व बड़े होते, इनका शरीर त्रिकोणात्मक तथा पैर छोटे होते, ये बकरियां चरने के अपेक्षा खूंटे पर रखकर खाना पसंद करती है। तो यहाँ पर जमुना पारी एवं बर्बरी बकरी में आपको अंतर बता दिया। नेक्स्ट है जो कि दो नंबर का क्वेश्चन है, या एक वाक्य में पूछा सकता है कि दुका दुकाजी नस्ल की दो बकरियों का नाम लिखिए, जमुनापरी और बरबरी। बस आपको यही जो मैंने अंतर बताया वही के वही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको चार नंबर सॉरी पाँच नंबर चाहिए, चाहिए या नहीं चाहिए कमेंट कीजिए, चाहिए तो ये नंबर ये क्वेश्चन नोट कीजिए। जी हाँ दोस्तों, पाँच नंबर चाहिए ना तो कमेंट कीजिए, मतलब कमेंट नहीं कीजिए, ये क्वेश्चन नोट कीजिए। कौन सा? कश्मीरी बकरी पश्मीना की विशेषताएं लिखिए। तो यहाँ पर आपको इसकी विशेषताएं लिखेगी है। आप यहाँ पर मैंने जो जो पाँच नंबर के लिए क्वेश्चन बताए वो तैयार कर लीजिएगा, फिर कल आकर ये मत बताइएगा कि मतलब ये मत कमेंट कीजिएगा कि सर आपने जो क्वेश्चन बताए वो क्वेश्चन नहीं आए। आप पढ़ते नहीं और फिर आकर कमेंट करते कि सर आप क्वेश्चन बताते हो आते नहीं। अगर आप पढ़ोगे तभी तो आएंगे। अब चलो सर आप PDF भी तो बताओ, PDF कैसे डाउनलोड करें। तो PDF डाउनलोड करने के लिए आपको करना क्या, Telegram Channel Rupesh Hap Classes को ज्वाइन करना होगा। अगर अभी तक नहीं किया तो आप क्या कर रहे हो? Telegram Channel में कितनी बार बोल चुका हूँ कि अगर आपको पेपर की तैयारी अच्छे से करना है तो Telegram Channel ज्वाइन करना होगा। जी हाँ दोस्तों, अगर पेपर की तैयारी अच्छे से करनी है तो Telegram Channel को तो ज्वाइन करना ही पड़ेगा। आप Telegram Channel को ज्वाइन नहीं करोगे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करोगे तो आप तैयारी कैसे कर पाओगे? फिर आप एक वीडियो देख लोगे, ये पार्ट टू वीडियो देख लोगे, फिर मैं पार्ट थ्री में ऑब्जेक्टिव की जो क्वेश्चन, मतलब पार्ट थ्री में आपको ऑब्जेक्टिव के क्वेश्चन बताऊंगा, वो वीडियो देख ही नहीं पाओगे। और फिर आप कल आओगे सर आपने जो क्वेश्चन बताया था वो आए नहीं। पार्ट थ्री देखना है, चैनल सब्सक्राइब करो, पार्ट थ्री में ऑब्जेक्टिव के क्वेश्चन बताए जाएंगे। और ये पार्ट वन पार्ट टू में मैंने आपके लगभग सभी क्वेश्चन, लगभग क्या सभी क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए, कौन कौन से तैयार करना है मैंने आपको बता दिया। आप क्या फिर आप क्या बोलूँ आपको, पेपर मैंने आपको ऐसी तैयारी करवा रहा हूँ, फिर भी आप कमेंट करते हो सर आप तैयारी नहीं करवा रहे। यहाँ पर आपको लगभग सभी क्वेश्चन मैंने बता दिए हैं। और आप Telegram Channel Rupesh Hap Classes को ज्वाइन कर लीजिए। और हाँ, Instagram पर भी आ जाओ यार, Instagram पर भी फॉलो कर लो, कुछ वहाँ पर भी मैं स्टोरी के माध्यम से इंपॉर्टेंट जानकारी दिया करता हूँ। फिर हम Instagram स्टोरी पर मिलते रहते हैं, तो आप Instagram पर आकर हमें फॉलो कर लीजिएगा। लिंक आपको टेलीग्राम और Instagram की जो है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। हाँ, और ये चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बहुत से बच्चे वो बेल आइकन को ऑल पे प्रेस नहीं करते, फिर उनके पास नोटिफिकेशन लेट जाता है, वीडियो ब्राउजर के माध्यम से देखते हैं। अगर उनके पास नोटिफिकेशन आएगा तभी तो वीडियो देख पाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन आप देख लो प्रेस किया या नहीं किया, वो भी ऑल पे करना, वरना कहीं कर देना तुम। चलो ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस कर लो। हाँ, और ये वीडियो दोस्त का शेयर की कि नहीं अभी तक नहीं शेयर की? अरे वीडियो अपने दोस्त से शेयर करो, अपने दोस्त के भी हेल्प करा करो यार। तुम अपने दोस्त के इस वीडियो को शेयर कीजिएगा दोस्तों, अपने व्हाट्सएप ग्रुप, अपने स्टेटस, अपने Instagram स्टोरी या कुछ Instagram स्टोरी पे शेयर करते हो तो हमें मेंशन कर सकते हो, मैं आपकी स्टोरी को प्रमोट कर दूंगा, आपके दो तीन फॉलोअर मैं बढ़ा दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, Instagram पर फॉलो कीजिए, Telegram Channel को बहुत ज़रूरी है ज्वाइन करना। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते वीडियो में, जय हिंद।